Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. Dear friends, आज की क्लास B.Ed Ist Year के स्टूडेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है और इसमें आज मैंने साइकोलॉजी का अर्थ यानी कि मनोविज्ञान का अर्थ, उसकी परिभाषाएँ और क्षेत्र को डिस्कस किया है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये बेहतरीन क्लास। डियर फ्रेंड्स, अगर मैं कानपुर यूनिवर्सिटी की बात करूं तो कानपुर यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग ये आपका थर्ड पेपर होगा। अच्छा, एक बात और बता दें, B.Ed Ist Year की दो क्लासेस हमने अभी तक दी हैं, आज ये आपकी थर्ड क्लास है, Class-3। ठीक है, और कानपुर यूनिवर्सिटी की बात करें तो कानपुर यूनिवर्सिटी के अकॉर्डिंग ये आपका पेपर भी थ्री होगा। मैंने सोचा है कि क्यों ना सारे पेपर धीरे-धीरे सब साथ में लेकर के चले जाएं, है ना, चला जाए, ताकि सभी पेपर्स का जो सिलेबस है वो साथ में कंप्लीट हो। अगर मैंने सोचा कि अगर एक सब्जेक्ट पहले कंप्लीट करा देंगे, दूसरा शुरू करेंगे तो पहले वाला आप बिल्कुल भूल जाएंगे, तो इसलिए सब सारे सब्जेक्ट्स को साथ में लेके चलेंगे। और जो बेहतरीन टॉपिक्स हैं जिनसे ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उनको पहले कंप्लीट करेंगे। मनोविज्ञान का अर्थ बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन, तो आज हम इसको डिस्कस करेंगे। बहुत चलिए, मनोविज्ञान शब्द अंग्रेजी का शब्द साइकोलॉजी यानी कि इंग्लिश का वर्ड है साइकोलॉजी, उसका हिंदी रूपांतरण है। साइकोलॉजी को हम हिंदी में मनोविज्ञान कहते हैं, जो ग्रीक भाषा के दो शब्दों से psyche, P S Y C H E, psyche तथा logos, L O G O S, logos से मिलकर के बना है। भाई मनोविज्ञान कहाँ से आया? मनोविज्ञान साइकोलॉजी से आया है। साइकोलॉजी कहाँ से आया? ये ग्रीक भाषा का वर्ड है। ग्रीक भाषा में दो शब्द होते थे, कौन कौन से? साइकी और लोगोस। साइकी और लोगोस से मिलकर के बनता है साइकोलॉजी। ठीक है, इतनी बात क्लियर हुई। अब जानते हैं यहाँ पे कि साइकी का क्या अर्थ है और लोगोस का क्या अर्थ है। लोगोस का अर्थ होता है विचार करना, मंथन करना, सोचना और अध्ययन करना। लोगोस का अर्थ होता है विचार करना, सोचना, समझना, अध्ययन करना। वहीं पे जो साइकी का अर्थ है वो भिन्न भिन्न समय पर अलग-अलग रूप में परिवर्तित होता रहता है, बदलता रहता है, सटीक नहीं रहता। साइकी का अर्थ भिन्न भिन्न समयों पर भिन्न भिन्न रूप से, जैसे आत्मा, मन आदि के रूप में लगाया जाता रहा है। कभी इसको आत्मा कहा जाता है, कभी मन कहा गया है। समय के अकॉर्डिंग इसका अर्थ बदलता रहता है। चलिए अब बात करते हैं मनोविज्ञान की कुछ बेहतरीन, अ, डेफिनेशंस हैं हमारे सामने, तो हम इनको डिस्कस करेंगे। देखिए, डेफिनेशंस ऑफ साइकोलॉजी, स्किनर के अनुसार, स्किनर क्या कहते हैं, बी एफ स्किनर नाम है इनका। मनोविज्ञान व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है। स्किनर कहते हैं कि जो साइकोलॉजी है, मनोविज्ञान है, यह व्यवहार और अनुभव का विज्ञान है। वहीं अगर मन के बात, मन की बात करें, मन के अनुसार मन कहते हैं कि आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है। क्या कहा है? आधुनिक मनोविज्ञान का संबंध व्यवहार की वैज्ञानिक खोज से है। इन डेफिनेशंस को आप लिख लीजिए, या फिर ये जो पीडीएफ होती है वो मैं टेलीग्राम चैनल पर आपको पहले वाली क्लास की भी प्रोवाइड करा चुका हूँ। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और सारी पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाती हैं। फिर वुडवर्थ के अकॉर्डिंग क्या होता है, वुडवर्थ क्या कहते हैं, मनोविज्ञान व्यक्ति के अपने परिवेश के साथ किए जाने वाले कार्यों का वैज्ञानिक अध्ययन है। जो मनोविज्ञान है वह व्यक्ति के अपने परिवेश, अपने वातावरण, अपने एटमॉस्फेयर के साथ जो भी कार्यों का, जो भी जो किए जाने वाले कार्य हैं उनका वैज्ञानिक अध्ययन ही मनोविज्ञान कहलाता है, ऐसा वुडवर्थ कहते हैं। चलिए अब हम पढ़ेंगे मनोविज्ञान का क्षेत्र। देखिए इस प्रकार से हैंड रिटन नोट्स आपको कहीं नहीं मिलने वाले हैं, जो मैं आपको प्रोवाइड कराता हूँ। मनोविज्ञान यानी कि स्कोप ऑफ साइकोलॉजी, मनोविज्ञान का क्षेत्र। मनोविज्ञान उन जीव विज्ञानों में से एक है, यानी कि जितने भी जीव विज्ञान हैं उन जीव विज्ञानों में से एक है जिनमें जीव के किसी न किसी पक्ष का अध्ययन किया जाता है। जो साइकोलॉजी है, जो मनोविज्ञान है हमारा, वह जीव विज्ञानों जीव विज्ञानों में से एक है जिसमें भी जीव के किसी न किसी पक्ष का अध्ययन किया ही जाता है। मनोविज्ञान के अंतर्गत वातावरण में किसी न किसी प्राणी के व्यवहार और अनुभूतियों का अध्ययन होता है। क्या है कि मनोविज्ञान के अंतर्गत जो भी एटमॉस्फेयर में किसी न किसी प्राणी के व्यवहार और जो उसकी अनुभूतियां हैं उनका अध्ययन होता है और उसके और उसके उसे समझने का भी प्रयास किया जाता है। इस प्रकार मनोविज्ञान का क्षेत्र उतना ही विस्तृत है जितना जीवन का क्षेत्र है। बढ़ेंगे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ।
नेक्स्ट पॉइंट कहता है, बालक जो मनोविज्ञान है वह बालक, किशोर, प्रौढ़, सामान्य और असामान्य व्यक्तियों का, मनुष्यों और पशुओं का तुलनात्मक अध्ययन करता है। मनोविज्ञान क्या करता है? बालक का, किशोर का, प्रौढ़ावस्था का, सामान्य, असामान्य, मनुष्य, पशु, इन सब का कंपैरेटिवली अध्ययन करता है। संवेद फिर है, मनुष्य केवल जैविकीय प्राणी नहीं है अपितु सामाजिक प्राणी भी है, इसलिए उसका व्यवहार समाज के अन्य सदस्यों के द्वारा प्रभावित होता रहता है। क्योंकि समाज में रहता है, सामाजिक प्राणी है, इसलिए समाज में रहने वाले व्यक्तियों के अकॉर्डिंग उसके व्यवहार में परिवर्तन आता रहता है। संवेदन, प्रत्यक्षीकरण, चिंतन, तर्क, अवधान, रुचि, स्मरण, विस्मरण, संवेग, कल्पना आदि सभी प्रकार की जितने भी हमारी मानसिक एक्टिविटीज होती हैं, मानसिक क्रियाएं होती हैं, उनका अध्ययन मनोविज्ञान के अंतर्गत आता है। मैं आपको कुछ, ये आपका मनोविज्ञान का क्षेत्र था जो आप पढ़ रहे थे, है ना। आपने मनोविज्ञान का अर्थ पढ़ लिया, परिभाषाएं पढ़ ली, उसका क्षेत्र पढ़ लिया। इसके बाद कुछ इसके क्षेत्र जो है वो अलग-अलग करके दिया हुआ है, मैं आपको समझाता हूँ। देखिए यहाँ पे इस बुक में दिया हुआ है, इसके अध्ययन क्षेत्र को थोड़ा डीपली बताया गया है। मैं आपको बहुत ही शॉर्ट में बताने का प्रयास करूँगा। देखिए एक है नॉर्मल साइकोलॉजी, सामान्य मनोविज्ञान। सामान्य मनोविज्ञान के अंतर्गत साधारण जो परिस्थितियाँ होती हैं, साधारण परिस्थितियों में सामान्य व्यक्तियों के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है। और जो असामान्य मनोविज्ञान है, इसके अंतर्गत जो व्यक्ति मानसिक रूप से रोग जो है रोगग्रस्त है या बौद्धिक रूप से या शारीरिक रूप से दोषयुक्त है, तो वो, वो उनका सबका अध्ययन असामान्य मनोविज्ञान के अंतर्गत होता है। बाल मनोविज्ञान की बात करें, चाइल्ड साइकोलॉजी की, तो इसमें जो है कि जन्म के पूर्व यानी कि गर्भावस्था से लेकर के उनकी परिपक्वता यानी कि मैच्योरिटी तक शारीरिक और मानसिक विकास का अध्ययन होता है। अगर बात करते हैं हम किशोर मनोविज्ञान की, तो जिसको हम एडोलसेंस, एडोलसेंट साइकोलॉजी कहते हैं, इसमें बाल्यावस्था लगभग 12 वर्ष की आयु के बाद किशोर व्यक्ति जब लगभग 21 वर्ष का हो जाता है, उसके शारीरिक, मानसिक, व्यक्तिगत और सामाजिक विकास का अध्ययन होता है।
जब व्यक्तिक मनोविज्ञान की बात होती है, इंडिविजुअल साइकोलॉजी की, देखिए व्यक्तिक मनोविज्ञान में क्या होता है कि कहा गया है कि सभी व्यक्ति एक समान नहीं होते। भाई संसार में चाहे दो ट्विंस हों, यानी कि दो जुड़वा बच्चे भी हों, तब भी उनमें कहीं ना कहीं डिफरेंस होगा ही होगा। संसार में दो लोग बिल्कुल एक जैसे नहीं होते हैं। तो इसमें व्यक्ति की व्यक्तिगत विशेषताओं और उनकी विभिन्नताओं का अध्ययन किया गया है। समाज मनोविज्ञान के अंतर्गत क्या है कि इसमें व्यक्ति जो है, इसमें विभिन्न सामाजिक परिस्थितियों में व्यक्ति और समाज की, समाज के बीच जो इंटरेक्शंस यानी कि जो अंतःक्रियाएं होती हैं उनका अध्ययन किया गया है। भाई समाज, व्यक्ति रहेगा तो समाज के साथ रहेगा, वह समाज के व्यक-, समाज में रहने वाले व्यक्तियों के साथ उठेगा बैठेगा, उनकी एक्टिविटीज़ को सीखेगा, क्रियाकलाप को सीखेगा, तो उनके बीच इंटरेक्शंस करेगा, अंतःक्रियाएं करेगा, वह सब किसमें आ जाता है, समाज मनोविज्ञान में आ जाता है। और आप देखिए फिर है पशु मनोविज्ञान। देखिए पशु मनोविज्ञान में क्या होता है कि इसमें पशुओं की जो एक्टिविटीज़ हैं, पशुओं की क्रियाओं का और व्यवहारों का अध्ययन किया जाता है। जैसे पशुओं का कैसे अध्ययन किया जाता है, जैसे थॉर्नडाइक हैं, थॉर्नडाइक ने किस पर प्रयोग किया था, थॉर्नडाइक ने बिल्ली पर प्रयोग किया था, थॉर्नडाइक ने चूहे पर भी प्रयोग किया था। जैसे पावलोव ने कुत्ते पर प्रयोग किया था कि भाई कुत्ते को बांध दिया गया था, घंटी बांध दी गई थी, उसको खाना दिखाया जाता था और वो सब प्रोसेस चलता था, है ना। तो अभी आप पढ़ेंगे उसके बारे में पूरा, उसके मुंह में लार आ जाती थी और वो समझ जाता था। जैसे कोहलर है, उन्होंने वनमानुष यानी कि चिंपैंजी पर प्रयोग किया था, जिसका नाम उन्होंने सुल्तान रखा था। तो इन्होंने जानवरों पर प्रयोग किया। प्रयोगात्मक मनोविज्ञान में क्या होता है कि जो भी प्राणी आता है, जो भी प्राणी होता है, उसका प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट करके उसका, अ, अध्ययन किया जाता है। इसमें प्राणियों के व्यवहार का प्रयोगात्मक अध्ययन किया जाता है। इसके अंतर्गत विशेष रूप से संवेदन, प्रत्यक्षीकरण, संवेग, सीखना, स्मरण, विस्मरण, इन सब एक्टिविटीज़ का अध्ययन होता है। विश्लेषणात्मक मनोविज्ञान की बात करें तो इसमें मानव मस्तिष्क की जटिल प्रक्रियाओं का अध्ययन होता है, ठीक है। वहीं पर विकास मनोविज्ञान यानी कि डेवलपमेंट साइकोलॉजी, इसमें व्यवहार तथा मानसिक क्रियाओं का एक क्रम से अध्ययन किया जाता है। जितनी भी मानसिक क्रियाएं हमारी होती हैं उनका एक क्रम से अध्ययन किया जाता है और क्रमिक विकास के कारणों का विश्लेषण किया जाता है। शारीरिक मनोविज्ञान मानसिक क्रियाओं का शारीरिक क्रियाओं से अभिन्न संबंध है। शारीरिक मनोविज्ञान में मानसिक क्रियाओं और जो नर्वस सिस्टम है, सेंस ऑर्गन्स हैं, मोटर ऑर्गन्स हैं, इनकी क्रियाओं का अध्ययन इसमें होता है। प्रौढ़ मनोविज्ञान में अगर आते हैं तो इसमें केवल प्रौढ़ व्यक्तियों के व्यवहार का ही अध्ययन होता है। ठीक है, तो ये आप बारह तेरह है इसमें, इतना पढ़ लीजिए बहुत है। ठीक है, बाकी तो है तो और भी सोलह तक है, लेकिन इतना एनफ है समझने के लिए। ठीक है, सो माय डियर फ्रेंड्स, आपने ये पढ़ लिया, अर्थ जान लिया, इसकी परिभाषाएं जान ली। तो अगर क्लास आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करके जाइएगा, अपने फ्रेंड्स दोस्तों तक जरूर शेयर कीजिए। अगर आप मेरे साथ जुड़े रहेंगे तो आपको बिना कॉपी किताब पूरी तरीके से बीएड की पढ़ाई कंप्लीट करा दी जाएगी। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर आपने पहले की दो क्लासेस नहीं देखी है तो उनको भी देख लीजिए। आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम, ट्विटर और इन पर भी फॉलो कर सकते हैं। टेलीग्राम तो आप ज्वाइन कर ही लीजिए क्योंकि पीडीएफ आपको वहीं से मिलेगी।